तो गाइज़ अगर आप सभी लोगों को MX Player के एप्लीकेशन में इस तरीके से Problem आती है, यहाँ पे लिखा रहता है permission request to play video audio and subtitle. तो अगर आपको इस तरीके से Problem आता है तो आपको क्या करना है गाइज़, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो है MX Player में इस तरीके से जो है आपको Problem आ रही है तो आपको यहाँ पे अलाउ पे क्लिक करना है। अलाउ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो है इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको जो है अलाउ पे क्लिक करना है और MX Player के एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से इसका Permission दे देना है। Allow access to manage all apps का Permission आपको दे देनी है। उसके बाद आपको जो है सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद एप्लीकेशन पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स पे जाना है, सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको MX Player लिखना है, उसको ओपन कर लेनी है। इस तरीके से आप उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको एप्लीकेशन Permission पे आनी है और यहाँ पे आपको सारे के सारे परमिशंस को अलाउ कर लेनी है। और गाइस यहाँ पे आपको फाइल And मीडिया का Permission मिल, मिलेगा तो उसको आपको जो है अलाउ करना ही करना है गाइस, यही इसका मेन सेटिंग है। और साथ ही साथ सारे के सारे परमिशंस को अलाउ कर लीजिए तो आपको कोई भी Problem नहीं आएगी। और आप सभी लोग एक बार अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को Play स्टोर में जाके अपडेट ज़रूर कीजिएगा तो आपकी Problem हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो गाइज़ इसी तरीके से आप जो है इस Problem को सॉल्व कर पाएंगे। तो अगर ये Video आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।